अस्सलाम वालेकुम एस्पायरेंट्स। एस्पायरेंट्स, हमने पिछली वीडियो में alphabetical series से रिलेटेड क्वेश्चंस देखे थे। हमने single letter, double letter, three letters, four letters, alpha numerical और जो है ए बी और बी बी ए वाले क्वेश्चंस देखे थे लास्ट लेक्चर में। तो ये उस लेक्चर की एक एक्सटेंशन है, अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा तो ये शायद आपको उस तरह से समझ ना आए। तो फुली ग्रिप अगर करनी है आपने तो आप पहले वो वीडियो देख लें, आप पहले, फिर आप इधर आ जाएं। स्टार्ट करते हैं। आज हम सीखेंगे कोडिंग और Decoding. आ, सारी हमने सीरीज़ देख ली थी कि किस तरह से ये कोडिंग और Decoding सारी चीज़ें होती हैं, उसकी ट्रिक्स निकाली थी हमने, और मज़ीद हमने देखा था कि CSS में किस तरह आ रहे हैं, PMS में किस तरह आ रहे हैं पेपर में क्वेश्चंस। तो अब जो है स्टार्ट करते हैं कोडिंग और Decoding. तो जी यहाँ पे इनमें क्वेश्चंस इस तरह से होते हैं कि आप पूरा एक वर्ड देते हैं कि जी कंस्ट्रक्शन है और कंस्ट्रक्शन को हम इस तरह लिख रहे हैं, तो बताएं कि इस डिस्ट्रक्शन को कैसे लिखेंगे। इसी तरह ईयरली को अगर ये लिखा जा रहा है तो एनुअल को कैसे लिखेंगे। स्पेशल को 65 लिखा जा रहा है तो कनेक्ट को कैसे लिखेंगे। तो इस तरह से इनके वर्ड के क्वेश्चंस होते हैं और उनकी कोडिंग और Decoding होती है। यहाँ पे मैंने क्वेश्चंस ऑलरेडी प्रोवाइड किए हुए हैं। आ, यही कहूँगा मैं कि आप कुछ क्वेश्चंस यहाँ से देख लें, कुछ क्वेश्चंस आप खुद से सॉल्व करने की कोशिश करें, फिर आप यहीं पे आ जाएं। अच्छा, स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। स्टार्ट से पहले यहाँ पे आपको ये टेबल जो है एक दफ़ा देख लें। लास्ट लेक्चर में भी मैंने आपको दिखाया था कि जी 1 से 13 तक आपने यहाँ पे पेपर में लिखना है, फिर आपने ए बी सी सीधी जो है ए से लेके एम तक यहाँ तक लिखनी है। जहाँ पे जो है 13 के बाद यहाँ से आपने नंबरिंग दोबारा 14 से शुरू करनी है और 26 तक चले जा, चले जाना है, और यहाँ से एम के बाद एन से आपने शुरू होना है और जेड तक चले जाना है। ये क्वेश्चन, इससे रिलेटेड क्वेश्चन मैंने आपको लास्ट सीरीज़ में भी, लास्ट लेक्चर में भी कराया था और अब जो है इसमें भी होना है। वैसे आपने 1 से 26 तक तो वैसे भी लिखना है, जिसमें आप A B C D numbering करेंगे और उससे कोड निकालेंगे, तो उससे अच्छा है आप ये टेबल याद कर लें। अब बढ़ते हैं हमारे पहले क्वेश्चन की तरफ। पहले क्वेश्चन पे आते हैं हम कि जी स्पेशल को यहाँ पे 65 लिखा जा रहा है, तो बताएं कि आपके कनेक्ट को कैसे लिखा जाएगा। ठीक है, तो ये क्वेश्चन हमने सॉल्व करना है। सबसे पहले मतलब यहाँ से कोडिंग दी हुई है आपके न्यूमेरिकल में, तो न्यूमेरिकल के लिए कोडिंग के लिए आप क्या करते हैं कि जिनके जो लेटर्स के करस्पॉन्डिंग नंबर हैं वो आप निकाल लेंगे और उनको आपस में प्लस या माइनस करके देखेंगे। ठीक है, यहाँ पे एस के लिए हमने 19 नंबर है, पी जो है 16 नंबर पे है, ई आपका 5 नंबर पे है, सी 3 नंबर पे है। इस तरह जब हमने सारा नंबर निकाल लिए, जब इनको प्लस किया तो 65 आ गया। इसका मतलब है कि यही लॉजिक हमारी सही है। फिर हमने हमें जो कन्वर्ट करने के लिए दिया है कनेक्ट, उसको हमने यहाँ पे रखा। फिर हमने सी के लिए देखा कोड क्या है, सी थ्री तीन नंबर पे है, फिर ओ फिफ्टीन नंबर पे है, एन फोर्टीन नंबर पे है, सारे हमने रख दिए, प्लस कर दिया तो 74 आ गया। 74 हमारा आंसर है।
तो अगर कोडिंग से वर्ड से आपका जो है न्यूमेरिकल में जाए तो ये लॉजिक होती है। अब देखते हैं कि जी वर्ड से वर्ड की तरफ जाए तो क्या लॉजिक हो सकती है। यहाँ पे कह रहा है कि हिल्टन को I H T L N O लिखा जा रहा है, तो क्या लॉजिक है। तो आपने सबसे पहले क्या करना है कि देखना है कि जी इसमें जो लेटर्स हैं क्या इसमें भी वही लेटर्स हैं, क्या इसमें एच एक है तो एच इधर भी एक है, इधर आई एक है तो यहाँ भी आई एक है। तो यहाँ पे सारे आपने लेटर्स चेक करने हैं कि जी और कोई छेड़छाड़ तो नहीं है। जब आपको पता चल गया कि ये लेटर्स सेम हो गए, तब आपने क्या करना है, आपको समझ जाना है कि यहाँ पे सिर्फ लेटर्स आपस में इंटरचेंज हुए हैं। अब इंटरचेंज के लिए सिर्फ एक ही इन्होंने मेथड अभी तक सिस्टमेटिक है जो अक्सर जो है क्वेश्चंस, अक्सर अक्सर जो है क्वेश्चन पेपर में आता है, वो ये है कि आप पेयर को पेयर बना के इंटरचेंज कर दें। अब यहाँ पे देखें कि हिल्टन कोड है हमारा, तो एच आई एक पेयर बन गया, एल टी आपका दूसरा पेयर बन गया, ओ एन आपका तीसरा पेयर बन गया। इन दोनों को आपस में रिपेयर करेंगे, रिप्लेस करेंगे तो I H हो जाएगा, इन दोनों को आपस में करें इंटरचेंज तो टी एल हो जाएगा, और इन दोनों को करें तो एन ओ हो जाएगा। तो आप यहाँ पे देखें कि जी I H T L N O, I H T L N O, तो यही कोड है हमारे पास। इसका मतलब ये है कि जस्ट इन्होंने टू के पेयर बना के और बाद में रिवर्स किया है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे कि B I double L I O और जो सिंगल रह जाए उसका मसला नहीं है। इसको हम इंटरचेंज करेंगे तो आपका आई बी हो जाएगा, इसका एल एल हो जाएगा, ओ आई हो जाएगा और एन सेम रहेगा। इसका मतलब ये आपका आंसर है। देखें यहाँ पे मैंने यही कहानी लिखी है कि जी आपका रिवर्स किया जाएगा, सॉरी पहले आपके पेयर बनाए जाएंगे दो दो के और फिर रिवर्स किया जाएगा। अच्छा, रिवर्स में एक और लॉजिक है हमारे पास, नए क्वेश्चन में देखते हैं कि जी यहाँ पे आपने एनालाइज किया कि ये सेम टू सेम यही जो है वो लेटर्स हैं, आई दो दफ़ा है, एस दो दफ़ा है, एन एक है और एम एक है। आपने ये सब सारी चीज़ें एनालाइज करने के बाद आपने कहा जी कि हम इसको रिवर्स करके देखते हैं। अब आपने टू टू के पेयर बना के रिवर्स करके देखे और नहीं हो रहा, तो आपने क्या करना है कि सबसे पहले एम को कांस्टेंट रखें और बाकी सबके पेयर बना के करके देखें। अगर इस तरह ना हो तो फिर आपने क्या करना है, एम और एस यानी फर्स्ट और लास्ट के आपने सेम रखने हैं और बाकियों के पेयर बनाने हैं। यहाँ पे यही लॉजिक यूज हुई है कि कैसे कि एम और एस को सेम रखा गया है, बाकी जो भी पेयर बनेंगे उनको उल्टा किया गया है। कैसे देखें, एम सेम है, उसके बाद I S है, उसके बाद एस आई है और उसके बाद ओ एन है। ठीक है, अब यहाँ पे एम हमने जो रखा था वही आएगा, यहाँ पे उल्टा करें एस आई आ गया, यहाँ पे उल्टा करें तो I S आ गया और यहाँ पे उल्टा करें तो एन ओ आ गया और then S हमने कांस्टेंट रखा था। एम और एस कांस्टेंट है, बकाया के सारे के पेयर चेंज हुए हैं और हमारे पास ये आ गया कोड। जब ये हमें मिल गया है तो हमने ऑनलाइन के भी साथ इसी तरह करना है। ओ और ई हमने सेम रखने हैं, बाकी दो पेयर बन रहे हैं एन एल और I N. N L को हम एल एन लिखेंगे और I N को हम एन आई लिखेंगे।
इस तरह से हमारे पास एक कोड बन गया जो हमारा आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट पे मूव करते हैं। अच्छा जी, फिर हमारे पास लॉजिक एक ये है कि हम जो है वो इन्हीं लेटर्स में प्लस और माइनस करते हैं। ये आपको कैसे पता चलेगा? आपको इस तरह पता चलेगा कि आपने सबसे पहले फाइंड करना है कि जी वर्ड सेम है या नहीं। आपको यहाँ पे पता चला कि जी ओ यहाँ पे मिसिंग है और ए भी यहाँ पे मिसिंग है। जब आपको मिसिंग लेटर्स पता चले तो इसका मतलब आपको ये पता चला कि या तो प्लस हुए हैं लेटर्स या माइनस हुए हैं। तो फिर आपने क्या करना है कि आर ओ ए आर सीधा लिखना है और यू आर डी यू सीधा लिखना है, ठीक है। और फिर इन दोनों में आपने फर्स्ट को फर्स्ट से कंपेयर करना है, सेकंड को सेकंड से, थर्ड को थर्ड से, फोर्थ को फोर्थ से। जैसे हमने alphabetical series वाली वीडियो में किया था कि जी आर का हमने यहाँ पे करस्पॉन्डिंग कोड लिख दिया, सपोज करें यहाँ पे 14 है और यहाँ पे 15 है, ठीक है, ओ का 7 है तो यहाँ पे 8 है, यहाँ 1 है तो यहाँ 2 है, यहाँ 3 है तो यहाँ 4 है। जब आपने सारे जो है नंबरिंग कर दी तो आपने इनमें रिलेशन देखना है, तो 14 के बाद 15 आ रहा है, 7 के बाद 8 आ रहा है, 1 के बाद 2 आ रहा है, 3 के बाद 4 आ रहा है। यानी इसका मतलब ये है सब में प्लस वन ऐड हुआ है, तो इसका मतलब है आपको कोड मिल गया है। उर्दू आप वापस लिखेंगे जिसको आपने कन्वर्ट करना है, यू आर डी यू, और इसमें भी इसका नंबर निकालेंगे आप दोबारा से। सपोज करें 5 बनता है नंबर इसका, 5 के बाद हमने प्लस वन किया, 6 बन गया, 6 का आपने कोड देखना है तो आपने वो लिख देना है, ठीक है। इस तरह से हमारा जो भी कोड बनेगा वो बन जाएगा। ये देखें यहाँ पे इसने क्या किया है कि प्लस थ्री की लॉजिक है। यहाँ पे आपने आर और उर्दू सारा लिखा और जो है आर को यू से जब कंपेयर किया तो यहाँ पे प्लस थ्री आया, तो आपको पता चला कि बाकी भी प्लस थ्री हैं। तो यही एक लॉजिक जो है आपने इस उर्दू में भी अप्लाई करके नया कोड बना लिया। चलें जी, अब मुश्किल पे मूव होते हैं। अब बहुत ज़्यादा मुश्किल है, इनके चांसेस बहुत कम हैं कि ये CSS के पेपर में अपीयर हों। फिर भी हम देख लेते हैं कि जो है ना कभी हो सकता है कि जैसे CSS के पेपर्स और ज़्यादा मुश्किल होते जा रहे हैं तो कभी अपीयर हो जाए, या आपके पास क्वेश्चंस और ज़्यादा मुश्किल हैं दूसरे, तो आप ये वाला क्वेश्चन पे Time देना चाहें। अच्छा, अगर आपने एडिशन से काम नहीं बनता, ठीक है, जल्दी जल्दी में आपने ट्राई करना है, अगर एडिशन से काम नहीं बनता फिर आपने क्या करना है कि जी इस लेटर इसको रिवर्स करना है। यहाँ पे रिवर्स करेंगे N E Z O R F. Reverse करने के बाद आपने ये वाला सेम लिख दिया O F A P S G, ठीक है। अब आपने फर्स्ट को फर्स्ट से कंपेयर करना है, सेकंड को सेकंड से, थर्ड को थर्ड से, फोर्थ को फोर्थ से, और इस तरह चलते जाना है। जितना डिफरेंस हुआ सब में कॉमन डिफरेंस होगा, जितना भी डिफरेंस हुआ, ठीक है, प्लस हो सकता है या माइनस हो सकता है, तो वो डिफरेंस आपने देखना है। और उससे उसके बाद आपने डिफरेंस के बाद आपने जो क्वेश्चन है मोल्टन उसको आपने नए कोड में कन्वर्ट करना है। यहाँ पे जी रिवर्स करने के बाद आपका प्लस वन ऐड किया गया, तो इसलिए जो है रिवर्स अगर करेंगे मोल्टन को तो मोल्टन का होगा जी ये N E T L O M, और इसमें सब में एक लेटर ईच में ऐड करेंगे तो आपका ये नया कोड बन जाएगा। इसको आपको ट्राई करके देखना पड़ेगा क्योंकि जो है ये क्वेश्चंस मुश्किल होते हैं, आपको दिमाग में बैठने के लिए आपको 10-12 सॉल्व करने पड़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा भी वही रिवर्स वाला है। जब हमें पता चला कि जी लेटर्स चेंज है बिल्कुल, और हमने पहले सीधा जो है ट्राई करके देख लिया टी I ji R करके, और यहाँ पे Q D F H S, यहाँ पे सपोज करें पहले हमने सीधे ट्राई किया, सीधे से क्या हुआ, इसमें प्लस वन आया, इसमें प्लस सेवनटीन आया, प्लस टू आया, प्लस थ्री आया, प्लस फाइव आया। जब ये इलॉजिकल सीरीज आई हमारे पास तो हम समझ गए कि ये रिवर्स करके होगा, क्योंकि इसमें ये कोई मल्टीप्लिकेशन होनी नहीं है, डिवीजन होनी नहीं है। या तो होगा plus one, plus two, plus two होगा तो सब में प्लस टू होगा एंड तक, चार दफ़ा पाँच दफ़ा प्लस टू रिपीट होगा, या माइनस टू या माइनस वन या प्लस टू रिपीट होगा। आ, यहाँ पे मल्टीप्लाई और डिवीजन नहीं होती, आपको पता ही है चल जाएगा कि जी ये सीधा करके नहीं हो रहा। फिर आप क्या करेंगे, टाइगर को उल्टा करेंगे, आर ई जी I T, इसको 180 करने के बाद उसके बाद आपने ये कोड आपने सीधा ऐसे ही लिखना है Q D F H S. First को फर्स्ट से कंपेयर करना है, सेकंड को सेकंड से, थर्ड को थर्ड से, फोर्थ को फोर्थ से, और जो भी रिलेशन बनेगा वो आपके सामने ही होगा कि लीनियर बनेगा। प्लस माइनस टू हुआ अगर तो सब में माइनस टू होगा, सब में माइनस टू होगा, अगर प्लस का हुआ तो सब में प्लस टू का होगा। तो यहाँ पे जी माइनस वन का है सब में, रिवर्स किया हमने पहले, फिर मूव किया एक लेटर, एक लेटर सबका। इसी तरह से सीक्वेंस को एक और दिया हुआ है, आप ये खुद से ट्राई करने की कोशिश करें, देखें आपसे होता है या नहीं होता। रिवर्स वाला है ये भी, आपने पहले सीधे ट्राई किया, सीधे में जो है वो लीनियर नहीं बन रहा था सारा, फिर आपने रिवर्स किया और रिवर्स करने के बाद आपको पता चला जी कि सब में प्लस वन हुआ है। तो इन क्वेश्चंस के वैसे चांसेस कम हैं, फिर भी ये कर देते हैं हम। एक जो इससे भी ज़्यादा फेमस क्वेश्चंस हैं वो इस तरह से आते हैं कि जी यहाँ पे आपको अपोजिट में वर्ड दिया जाता है कि जी ए के अपोजिट में जेड है, बी के अपोजिट में वाई है, सी के अपोजिट में एक्स है। इस तरह से अपोजिट सीरीज भी आती है। इसके लिए मैंने आपको एक टेबल जो है ड्रॉ करवाया है कि आप यही जो है याद कर लें। तो आप इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले आप इस तरह ईयरली लिख लेंगे, उसके बाद यहाँ पे B V Z I O B लिख लेंगे। आप देखेंगे वाई को बी में रखा है, तो आप यहाँ पे चेक करेंगे जी क्या वाई बी के नीचे है, जी बिल्कुल वाई बी के नीचे है। फिर ई को वी लिख रहा है, ई को वी लिख रहा है, फिर ए को जेड, यहाँ बिल्कुल ए को जेड, और इसी तरह से आर को आई, और यहाँ पे आर और आई। तो आपने इसी तरह से फिर बाकी जो आपके पास एनुअल है उसको कन्वर्ट करना है। आपने ए एनुअल इस तरह लिखना है।
और ए का अपोजिट जेड है, एन का अपोजिट आपने यहाँ पे देखना है एम है। तो यहाँ पे आज के हमारे क्वेश्चंस पूरे होते हैं। आ, इन क्वेश्चंस को आपने रिपीट करना होगा और यहाँ पे यही क्वेश्चन जो है अगर आप कल दोबारा से खुद से करें तो मेरा ख्याल है कि आपको ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ, समझ आ जाएंगे, या फिर कहीं से वेबसाइट से कहीं से उठा लें और खुद से सॉल्व करने की कोशिश करें कि आपसे सॉल्व होते हैं या नहीं। तो थैंक यू स्टूडेंट्स, आज का लेक्चर ख़त्म होता है हमारा। इंशाल्लाह फिर मिलते हैं, अल्लाह हाफिज़।